සුරාමේරය මජ්ජපම්මඩත්ථාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි। සුරාමේරය මජ්ජපම්මඩත්ථාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදි।
We the people समण संघ। और जब हम ये कहते हैं कि हम भारत के लोग हैं और हम सब एक साथ इकट्ठे हैं तो कॉन्सेप्ट अपने आप क्लियर हो जाता है। कोई डाउट नहीं है इसमें कि हम भारत के लोग हैं और हम एक साथ इकट्ठे हैं और इकट्ठा होना संघ कहलाता है, यूनियन। इसका कंसेप्ट तो बिल्कुल सीधा है और इसमें काम करने का तरीका भी सीधा है। जो जहाँ है वहाँ से जोड़ना शुरू करे। कोई कमांड नहीं मिलने वाली, कोई आके कहने वाला नहीं है आपको। आपको अपने सहज ज्ञान से, अपने पूर्वजों के ज्ञान से, अपने माता-पिता के ज्ञान से, अपने प्राकृतिक ज्ञान से इस बात को जान लेना है कि जो जहाँ है वहाँ जुड़े और जितनी जल्दी बचना है और बच्चों को बचाना है उतनी तेजी जुड़ने में दिखाए और इसको प्रायोरिटी पे ले, इसको प्राथमिकता पे ले। अगर आपने सौ रुपया कमाया और सौ रुपये की सुरक्षा नहीं कर पाए तो आपने जीरो रुपया कमाया, वो तो चला गया। बाबा साहब ने जो आपको सारे अधिकार दिए और वो अधिकार अगर आप बचा के नहीं लाए तो बाबा साहब खत्म हो गए, फिर बाबा साहब नहीं है। क्योंकि जो वो आपके लिए पूरे जीवन में दे के गए आप उसको बचा के नहीं पाए तो ये ठीक ऐसे है कि पूर्वज कोई आपको कोई मकान कोठी बना के दे गया और आप उसको बचा के नहीं पाए, कोई उसे ले गया, कब्जा कर लिया तो वो खत्म हो गया, तो पूर्वज का सब मेहनत खत्म हो गया, तो बाबा साहब का सारा मेहनत खत्म हो चुका है। जब ये हम यहाँ कंसेप्ट बताते हैं, सरल सा कंसेप्ट है, तो ये समझ में आसानी से आ जाता है। और इस कंसेप्ट को इसलिए भी आसानी से समझ में आता है क्योंकि पहले से ही आदमी के दिल में, दिमाग में, खून में, जीन में और पूर्वजों से चलता आ रहा है। अगर ये कोई नया कंसेप्ट होता तो इतनी जल्दी लोगों को या हमें या जिनको हम बता रहे हैं उनको समझ में नहीं आता। हल्का सा इशारा होता है और सीधे सीधे समझ में आ जाता है कि यही वो चीज है जिसको सालों से वर्षों से हम ढूंढते आ रहे हैं और हमको मिली नहीं। जैसे जैसे समण संघ का काम आगे बढ़ रहा है, लोग समझ रहे हैं और समझा रहे हैं, वैसे वैसे जो तोड़ने वाले लोग हैं, जो तोड़क लोग हैं, या जो हमारे अपने समण संघी लोग हैं जो अनजान हैं, अज्ञानी हैं या बहुत ज्यादा ज्ञानवान हैं, जिनको बहुत ज्यादा ज्ञान हो गया है, बाबा साहब से भी ज्यादा, बुद्ध से भी ज्यादा, पेरियार साहब से भी ज्यादा, वो वो बड़े मजेदार मजेदार से चीज लेके आते हैं और हमको उनसे डरना नहीं है।
डट के सामना करना है, क्योंकि हमारे महापुरुषों ने हर बात का जवाब हमको दिया हुआ है। और अगर नीयत अच्छी है और दिल सच्चा है तो घबराना क्या। तो हम आपस में जब बात करते रहते हैं, जितने समर संगी हैं, तो पूछते हैं कि क्या-क्या समस्या आ रही है। तो वो समस्याएं बताते हैं कि जो लोग हैं वो इस बात से नाराज हैं कि भाई पैसा लेना क्यों बंद कर रहे हो। अच्छा ठीक है, और क्या समस्या आ रही है? तो समस्या आ रही है तो कई लोगों ने बताया कि कह रहे हैं अरे ये दुश्मन के एजेंट हैं, इन्हें दुश्मन से पैसा मिलता है। चलो ठीक है, ये राजनीति में जाएंगे, ये राजनीति में जाएंगे तो ऐसा करके हमारे समर संगी बातचीत करते हैं। जाहिर सी बात है जब वो बातचीत करते हैं तो ये सेंटेंस कहने वाला है कि ये राजनीति में जाएंगे, ये सब राजनीति में जाएंगे, ये सब भी राजनीति के लिए हो रहा है, या देख लेना एक ना एक दिन ये सब राजनीति के लिए हो रहा है। तो उनका कोई रिलेटिव होता है, बहुत परम इनका जानकार होता है। जैसे जीजा साले आपस में बैठे हैं, बात कर रहे हैं, समर संगी बात चली तो जीजा साले की बात कैसे काटे, साला जीजा की बात कैसे काटे, तो वो इंटरनल जिक्र करते हैं, बहुत आत्मीयता के साथ करते हैं, क्योंकि उनका खून का रिश्ता है, उनका रिश्तेदारी है। या दो सगे भाई बात करते हैं, दो सगी बहनें बात करती हैं, या माँ बाप बात करते हैं, बाप बेटा बात करते हैं, या दो दोस्त बात करते हैं, जिनका मतलब आप पूरी तरह से यकीन कर सकते हो, वो इस बात को कहते हैं कि देख लेना ये राजनीति में जाएंगे। तो जो समरसंगी है वो सीधा सीधा उसको मना नहीं कर सकता, क्योंकि उसका रिश्तेदार है, कह रहा है भाई है, भतीजा है, चाचा है, ताता है, कह रहा हाँ जा सकते हैं, हो सकता है भाई, कुछ नहीं पता चलता आजकल, क्या पता किसी के माथे पर तो लिखा नहीं है, ये कोई गारंटी वारंटी तो है नहीं, जा सकते हैं, क्या कह सकते हैं, तुम्हारी बात सच हो सकती है। वो स्ट्रांगली नहीं कह सकता उसको, क्योंकि उसका रिश्तेदार है, और क्यों गारंटी ले। सत्तर साल से जिसने भारतीय बौद्ध महासभा बनाई वो टिकट मांगता रहता है, जिसने आरपीआई बनाई, आरपीआई के टुकड़े किए, वो तो खैर उनका हिस्सा बनता है क्योंकि वो तो राजनीतिक पार्टी है, वो टिकट मांगता रहता है। जिसने सामाजिक संगठन बनाए और कस्में खाई कि हमारा गैर राजनीतिक है, हमारा गैर सामाजिक है, उन्होंने भी राजनीतिक पार्टी बनाई और धम्म की भी काम खोल लिए और भी तरह के खोल लिए। जो लड़के सामाजिक काम करने के लिए आए और जिनको सबने सपोर्ट किया, वो भी टिकट की लाइन में चले गए, वो भी राजनीति में चले गए। जिन लोगों ने पढ़ाई का काम किया, लिखाई का किया, एजुकेशन का काम किया, वो भी टिकट मांगते दिखाई दे रहे हैं। और इन सबके भाषण भी राजनीति में हैं। और सत्तर साल से जो भी आया, जो भी आया, अल्टीमेटली राजनीति में गया। सरकारी कर्मचारी, सरकारी नेता, जो नेता होते हैं, जो मिनिस्टर होते हैं, उनको बुलाते हैं, उनका स्तुति गायन करते हैं, उनकी वाहवाह करते हैं, उनकी गलत बात ही मानते हैं, उस गलत बात को जस्टिफाई करते हैं।
और जब रिटायरमेंट हो जाता है तो फिर उनकी सेवा में कहते हैं, बाबूजी एक टिकट, हमने देखो तुम्हारा कितना बढ़ाया, कितना ये किया, वो किया। और एक टिकट के लिए वो पूरा जो उनका सरकारी कर्मचारियों का संगठन है उसको गिरवी रखाते हैं, एक टिकट के लिए, और वो उन्हें मिले या ना मिले। तो इसलिए हर व्यक्ति का डाउट करना, हर व्यक्ति का संशय करना ये बहुत अच्छा है। कम से कम सोचना तो शुरू किया, कम से कम चिंतन तो शुरू किया। तो सबसे पहले ये देखें कि राजनीति बुरी चीज है। राजनीति अगर बुरी चीज होती तो बाबा साहब Ambedkar रिपब्लिकन ऑफ पार्टी नहीं बनाते। और उन्होंने तो सारा संविधान ही राजनीतिक बेस बनाया है, उसमें राज्यसभा दी है, उसमें विधानसभा दी है, उसमें विधान परिषद दी है, उसमें लोकसभा दी है, उसमें राष्ट्रपति है, वो सारे सारे राजनीतिक पद हैं। और उन्होंने आह्वान भी किया है, वो तो उंगली उठा के कहते हैं राजनीति में जाओ, ये पार्लियामेंट इसको घेर लो, सारे अधिकार यहाँ से बनते हैं। और वो ये कह के भी जाते हैं कि भाई मैं तुम्हें राजनीतिक अधिकारी दे पाया, अब ये तुम्हारा फर्ज बनता है कि राजनीतिक अधिकार से तुम सामाजिक अधिकार और जो आर्थिक अधिकार है उनको प्राप्त कर लो। साफ साफ कह के जाते हैं कि वो कुछ ज्यादा पूरा जो कंप्लीट है वो नहीं संविधान में कर पाए। इशारा है, आप समझदार हैं, समझ गए। तो कई लोगों को लगा कि भाई राजनीति में बाबा साहब ने कहा है, तो उन्होंने बाबा साहब की कोई कोटेशन भी ढूंढ ली, ताला चाबी की, उस ताला चाबी कोटेशन को खूब वो बताते हैं और गाते हैं। तो राजनीति बुरी चीज नहीं है। जो लोग आपको राजनीति में नहीं जाने देना चाहते हैं वो कहते हैं राजनीति बहुत बेकार चीज है, बुरी है, घटिया है। यानी खुद राजनीति में जाएगा और दूसरों कहेगा अरे ये बड़ी पाप की गठरी है, ये बड़े भ्रष्ट लोगों की है, ये फलानी है, ये ढलानी है, बस राजनीति से दूर रहो। राजनीतिक लोग तो सबसे गंदे होते हैं, होते हैं गंदे, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि सत्तर साल से जो राजनीतिक लोग बैठे हुए हैं वहां, हमारे तो सारे अधिकार उनके होते सोते गए हैं, तो हम तो कह सकते हैं भाई राजनीतिक लोग गंदे होते हैं, अगर अच्छे होते तो ये अधिकार बढ़ जाते। तो इसलिए राजनीति अच्छी भी है, बाबा साहब कहते हैं, और राजनीति गंदी भी है, क्योंकि राजनीति से परिणाम नहीं आए हमारे, तो लोगों के ऊपर डिपेंड करता है, अच्छा और खराब लोगों के ऊपर है, इस बात को छोड़ देते हैं। मगर जब किसी समण संघी से ये कहता है कि भाई ये भी राजनीति में जाएँगे, तो उससे ये पूछना चाहिए ये कौन राजनीति में जाएँगे, ये कौन है, ये का मतलब क्या है? भाई ये का मतलब अगर वो कह रहा है तो ये जाएँगे, इसका मतलब समण संघ जाएगा, समण संघ ही जाएँगे। तो समण संघ का इतिहास उठा लेते हैं। समण संघ जो पुराना था, क्या वो राजनीति में गया कभी? हम तो उसी पे पैटर्न पे चल रहे हैं, तो देखते हैं कि नहीं, वो राजनीति में नहीं गए कभी भी। तो समण संघ कभी जिंदगी में राजनीति में नहीं जाएगा, वहाँ से सीखा हमने, इसलिए हमने ठोक के बताया, आप ठोक के कह सकते हैं समण संघ राजनीति में नहीं जाएगा।
तो इस बात को देखें, क्या समण संघ ने लोगों को राजा बनने से रोका या राजनीति में जाने से रोका या जो सामूहिक पावर है उसको लेने से रोका? तो हिस्ट्री ये कहती है कि समण संघ ने कभी भी लोगों को रोका नहीं, क्योंकि समण संघ का विचार लोगों को आजाद करता है और राजनीति भी समाज का हिस्सा है, इसलिए समण संघ ने कभी इसके ऊपर बैन नहीं लगाया। तो फिर क्या किया? समण संघ ने एक ओपन पॉलिसी की, जिसको जाना है वो जाए और खुशी से जाए, समण संघ नहीं जाएगा। तो आप ठोक के कह सकते हैं राजनीति में जाने के लिए मनाही नहीं है, बाबा साहब ने भी किया है। कोई समण संघी है, जब तक समण संघ में यहाँ एक्टिव मेंबर रहना चाहे रहे, उसको राजनीति करनी है जाए। जब वो जाएगा तो यहाँ का एक्टिव मेंबर नहीं रहेगा, नॉर्मल रहेगा। तो वो जाए तो लोग कहेंगे कि भाई ये तो समण संघी था और ये राजनीति में चला गया। तो समण संघ उसके पीछे नहीं खड़ा हुआ है। वो ये नहीं कह रहा है कि ये समण संघ का बंदा था इसलिए समण संघ के सारे लोग इस बंदे को देखें, क्योंकि समण संघ समण संघ का फायदा देखता है, व्यक्ति का नहीं देखता। इस बात को अच्छी तरह दिमाग में रख लें। समण संघ कभी एक व्यक्ति के पीछे नहीं जाएगा, क्योंकि समण संघ ये देखता है कि संघ का फायदा कहां पर है। संघ का मतलब है पूरे समाज का, पूरे समुदाय का, पूरे श्रमण लोगों का फायदा कहां है, वहां जाएगा और वही फैसला करेगा। तो इसलिए एक व्यक्ति जाए, दो जाए, तीन जाए, क्या फर्क पड़ता है? यहाँ तो बहुत सारे लोग हैं, चले जाएं। कोई कहे कि जी ये समण संघी वहां आ रहे हैं तो उनका राइट है, मगर समण संघ को छोड़ के जा रहे हैं। कोई व्यक्ति ये कहे कि जी फलाना व्यक्ति समण संघ में समण संघ का फायदा उठा रहा है, तो संघ क्या कर रहा है? अगर संघ का फायदा उठा के एक व्यक्ति ले गया तो संघ कहां रहा? तो संघ में फिर अपनी ताकत कहां पहचानी? वो तो एक व्यक्ति का गुलाम हो गया तो वो तो संगठन हो गया। इसलिए समण संघ कभी एक व्यक्ति को ना प्रमोट करेगा, ना उसे नेता बनाता है, और ना उसके पीछे जाता है, और ना उसके पीछे खड़ा होता है, और ना ही उसका कहीं प्रचार करता है। संघ तो संघ की बात करता है। इसलिए जितने भी समण संघी हैं वो ठोक के इस बात को कह सकते हैं, गारंटेड कह सकते हैं, साथ कह सकते हैं, और वो इस बात को ऐसे कहें कि हम कभी भी राजनीति में नहीं जाएंगे। हम का मतलब समण संघ। और वो ये कह सकते हैं कि अगर इंडिविजुअल व्यक्ति को जाना हो तो एक व्यक्ति, दो व्यक्ति, चार व्यक्ति जा सकते हैं। तो क्या ले जाएगा समण संघ से? संगठनों में जितने सरकारी कर्मचारी के संगठन हैं, या जितने धर्म के संगठन हैं, या जितने राजनीति के संगठन हैं, या जितने लड़कों ने बनाए, या जितने सरकारी कर्मचारियों के या जो भी संगठन हैं, वो सारे के सारे संगठन एक व्यक्ति के ऊपर डिपेंड होते हैं, जिसको प्रधान बोलते हैं।
और वो जो प्रधान होता है, वो अपना नाम चमकाता है। उसका नाम जाता है, उसका फ़ोटो जाता है, वो अध्यक्ष होता है, वो अध्यक्षता करता है, वो हर मीटिंग की अध्यक्षता करेगा। वो बीच की कुर्सी बैठेगा, वो तानाशाही हो जाएगा, वो बिना अपनी जो उसकी कैबिनेट है, यानी जिसको वो अपना कार्य समिति बोलता है या जिसको कार्यकारिणी बोलता है, बिना उसके पूछे कोई भी निर्णय ले ले लेगा, कहीं कुछ भी बोल देगा, बस जो उसने कह दिया वो नियम बन गया। तो ऐसा व्यक्ति जब जंप करके जाता है तो संगठन तो खत्म होता ही होता है, साथ में वो संगठन की सारी ताकत भी ले जाता है, क्योंकि संगठन का नाम उसके ऊपर चलता है। दरअसल वो संगठन नहीं होता, वो नाम ही हो जाता है, यानी व्यक्ति का नाम ही संगठन है। व्यक्ति मर गया तो संगठन खत्म, व्यक्ति किसी दूसरी पार्टी में चला गया तो संगठन खत्म, व्यक्ति कहीं जंप करके चला गया तो संगठन खत्म। तो ये संगठनों की हालत होती है। संघ में व्यक्ति जाए जिसको जहाँ जाना है, जो व्यक्ति जाना चाहता है, जितने व्यक्ति जाने चाहते हैं जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, संघ नहीं खत्म होता, क्योंकि व्यक्ति जा रहा है, उसके पास कोई पद पोस्ट तो है नहीं, तो उससे संघ पे क्या फ़र्क पड़ने वाला है। एक एक्टिव मेंबर का फ़र्क पड़ेगा। हमारा एक सक्रिय कार्यकर्ता कम हो गया तो और आ जाएँगे। यहाँ तो आते जाओ जाते जाओ आते जाओ जाते जाओ, लोग मरते भी हैं जीते भी हैं, क्या फ़र्क पड़ता है। संघ तो पूरी दुनिया में चलता है। बुद्ध ने जो बनाया संघ का सिस्टम पूरी दुनिया अडॉप्ट करती है, और बाकी लोगों ने भी संघ का सिस्टम लिया हुआ है, उस सारे चलते हैं और कोई राजनीति में नहीं जाता उनमें। इसलिए आप ठोक के कहो इस बात को कि संघ राजनीति में नहीं जाएगा, मगर किसी व्यक्ति को कभी रोकता भी नहीं है। आजादी है, क्योंकि अगर आप इसमें बाउंडेशन लगा दो कि संघ में से कोई व्यक्ति राजनीति में नहीं जाएगा, तो राजनीति भी श्रमण लोग ही तो करते हैं, फिर तो राजनीति खुली हो जाएगी। बाबा साहब ने कहा राजनीति में जाओ तो बाबा साहब की बात कैसे मानोगे, और फिर ब्राह्मण लोगों से राजनीति में लड़ेगा कौन? सारे श्रमण अगर राजनीति में नहीं जाएँगे तो फिर तो गद्दी आपकी वैसी चली जाएगी फ्री में, तो वो नहीं जानी चाहिए। मगर समण संघ भी बचना चाहिए। अगर समण संघ के अंदर राजनीति आ गई तो समण संघ तो राजनीतिक पार्टी हो जाएगा, और राजनीतिक पार्टी की एक उम्र होती है। हर एक राजनीतिक पार्टी की 10 साल, 20 साल, 30 साल एक उम्र होती है। शुरू में वो बच्चा होती है पार्टी, फिर वो जवान होती है, उसके ज्यादा मेंबर आते हैं, फिर वो पार्टी बूढ़ी हो जाती है। दुनिया की सारी राजनीतिक पार्टियाँ बच्चा होती हैं, जवान होती हैं, बूढ़ी होती हैं, कोई 5 साल में, कोई 10 साल में, कोई 20 साल में, कोई 50 साल में, फिर वो नई पार्टी बनाते हैं, फिर वो ऐसी बढ़ती हैं, फिर मगर संघ हमेशा जवान रहता है। संघ ना कभी बच्चा है और ना कभी बूढ़ा होता है, इसकी जवानी हमेशा बरकरार रहती है, क्योंकि संघ में लोग आते हैं, जाते हैं, चले जाते हैं, संघ कहीं नहीं जाता। ये घर है, ये हमारा परमानेंट घर है। जैसे कोई व्यक्ति गाँव में रहता है तो उसका जब एड्रेस लिखा जाता है तो उससे कहते हैं बता भी तेरा परमानेंट एड्रेस क्या है, और जो शहर में रह रहा है तेरा टेम्परेरी एड्रेस क्या है।
तो टेम्परेरी एड्रेस वो बता देता है और परमानेंट एड्रेस उसका गांव का ही रहता है। तो शहर से कभी अगर लॉकडाउन भी हो जाए, शहर वाले कभी अगर दो महीने के लिए कोरोना में लॉकडाउन भी कर दें और गाड़ी भी बंद हो जाए, तो अपना सामान उठा के पैदल अपने परमानेंट एड्रेस पर चला जाता है। वो उसका घर है, वहां रोटी खा लेगा, वहां रह लेगा। ठीक वैसे ही समण संघ सबका घर है। अभी दो महीने बाद बहुत सारे लोग पिट छित के आएंगे, मान नहीं रहे हैं। चार आदमी है और चालीस पार्टी बना रखी है और वोट सोलह परसेंट है और उम्मीद कर रहे हैं कि वो सारी सत्ता अपने कैसे कर लोगे भाई? चार आदमी चालीस पार्टी बनाओगे, लोग किसको चूज करेंगे किसको नहीं करेंगे? तो अभी पिटेंगे छितेंगे भागेंगे दौड़ेंगे। बीस आदमी एक एरिया से खड़े होंगे, एक ही तो जीतेगा, और जो जीतेगा उसका पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा। तो बाकी जो उनचास लोग हैं वो क्या करेंगे? वो अपने घर में आएंगे। तो ये उनका घर है, ये घर तैयार हो चुका है, पहले से बहुत बड़ा बड़ा ये घर था। अभी हमारे जैसे और आपके जैसे साधारण लोग हैं, उन्होंने इसको झाड़ पोंछ के, इसमें कलाई पुताई करा के, इसमें दरवाजे वरवाजे ठीक करा के, लाइट वाइट लगवा के इसको फिट कर दिया है। आओ भाई आ जाओ, घर आ जाओ, अब घर आ गया है, परमानेंट घर आ गया है, दिक्कत की बात नहीं है। जो काम जिसको करना है करे। इसलिए राजनीति की बात के ऊपर समण संघ हमेशा दो बात कहता है, भाई सारे जितने समण लोग हैं, जितनी पार्टी बना रखी है, इन सबको बंद करो और एक पार्टी बना के आओ। हम ये नहीं कहते कि समण संघ जो कहेगा वो पार्टी में, भाई आप खुद डिसाइड करो, एक पार्टी बना के आओ। और फिर समण संघ ये कहता है कि तुम बार बार कहते हो कि ईवीएम ईवीएम ईवीएम, तो भाई बैलेट पेपर लेके आना। और अगर भाई तुम राजनीतिक पार्टी होते हुए इलेक्शन कमीशन से एक छोटी सी बात नहीं मनवा सकते, तो कैसे राजनीतिक अधिकार बचाओगे हमारे और अपने? क्या गारंटी है? एक छोटा काम हुआ नहीं, बड़े बड़े काम कैसे करोगे? ये दोनों ही जो कंडीशन है वो टफ है। समण संघ की दोनों टफ हैं। अगर ये दोनों पूरी हो जाती हैं तो आपका किला जो राजनीतिक वाला है वो तो वैसे लोग फतेह कर लेंगे, आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। मगर समण संघ वहीं रहेगा। इसलिए समण संघ के सारे ऑप्शन खुले हुए हैं। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sādhu, sādhu.